नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी में kamathipura का जो नज़ारा आपने देखा, वर्तमान में हालात उससे काफ़ी अलग हैं। ये एक ऐसा इलाका है जहां पर हर कोई जाना तो पसंद नहीं करता, लेकिन यहां पर रहने की सुविधाएं इतनी अच्छी नहीं हैं। हालांकि सरकार ने इस जगह के मेकओवर के लिए कई योजनाएं और रीडेवलपमेंट प्लानों की घोषणा तो की है, लेकिन अभी वास्तविकता में कुछ खास हो नहीं पाया है। kamathipura को रोजगार का गढ़ भी कहा जा सकता है। यहाँ कबाड़ का मार्केट है, बड़े पैमानों पर कपड़े और डाई की दुकानें हैं, जरदोरी जरदोजी के कारखाने लगे हैं, लेदर मैन्युफैक्चरिंग की यूनिट लगी हुई हैं। kamathipura मार्केट एसोसिएशन के सेक्रेटरी के मुताबिक यहाँ कुल पंद्रह लाइन है। एक लाइन में करीबन 200 दुकान है। यहाँ का नाम बदनामी से जुड़ा हुआ है, इसलिए दुकानदारों ने इस क्षेत्र को केपी मार्केट के नाम से पुनर्गठन करने की मांग रखी है। आपको बता दें कि Tata institute of social science की मीडिया रिपोर्ट कहती है कि kamathipura में 200 साल पहले से ही बसावट शुरू हो गई थी और यहाँ पर पिछड़े और मजदूर लोगों को बसाया जाता था, जिन्हें कमाठी कहा जाता था। तेलुगु भाषी श्रमिकों को हैदराबाद से मुंबई निर्माण कार्यों के लिए लाया गया था और उस दौर में बम्बई में Rajabai tower, Bombay high court, Victoria terminal और बीएमसी हेडक्वार्टर के निर्माण में इन्हीं श्रमिकों को लगाया गया था। 1880 में इस क्षेत्र को kamathipura जोन घोषित किया गया। तंगी से जूझते इस क्षेत्र में कई ऐसे कार्य होने लगे जो सामाजिक तौर पर सही नहीं थे और फिर इन्हें बढ़ावा दिया गया और यह इलाका बदनाम होता चला गया। 8000 से 4000 रुपये यहाँ पर किराए पर मकान मिल जाता है। तीन में से एक बिल्डिंग ऐसी है जहाँ पर हर कोई जाना पसंद नहीं करता, इसी वजह से इलाका बदनाम है। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।